ओके then, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका एक और नए सेशन में गाइस। एंड आज स्टार्ट करने वाले हैं अपन लोग एक नया chapter. Are you all excited and ready to get started guys? चलो भाई, so are you ready, are you excited? तो लेट द गेम बिगिन। तो कल मैंने आप लोगों को पूरा एक आइडिया दे दिया था दैट टोटल अपने को नाइन चैप्टर्स पढ़ने हैं इसमें, एंड अपन ने इसको डिवाइड किया है फेज, तीन फेजेस में, ठीक है। एज ऑफ नाउ जब अपन लोग पढ़ रहे हैं तो, तो पूरा डिटेल में एंड टू एंड नाइन चैप्टर्स पढ़ने ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है। But over a period of time जब आप रिवाइज करना स्टार्ट करोगे ना, तो आप फेज वाइज इसको स्टडी कर सकते हो कि भाई चलो ये मैं पहले फेज पढ़ लेता हूं, ये फेज पहले कर लेती हूं, so on and so forth. तो इसके लिए मैंने फेज डिवाइड करके रखा है। दूसरा इंटेंशन ये भी था फेज में डिवाइड करने का कि अपने को पता रहे कि भाई चलो फिफ्टी मार्क्स का है, उसमें से फिफ्टीन ट्वेंटी मार्क्स एक फेज कर लिया, डन। फिफ्टीन ट्वेंटी मार्क्स दूसरा फेज कर लिया, डन। सो उससे कॉन्फिडेंस आते जाएगा सब्जेक्ट में, एंड इवेंचुअली जो अपना इंटेंशन है to get out of out marks, that is also going to be very much possible on account of that. Ratio analysis start करने का एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है दैट ये चैप्टर कहीं ना कहीं तुम लोग ने पढ़ा हुआ है, तो थोड़ा तुम लोग के कंफर्ट में है। एवरीबॉडी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा ही होगा तुम लोग ने थोड़ा बहुत, बट मैं तो ऐसे ही अज्यूम करके पढ़ाऊंगा कि आपको कुछ भी नहीं आता है, तो आपको उस चीज की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हाँ सर पढ़ा तो था बट ऑब्वियसली कुछ याद नहीं है, and I totally understand with each one of you all. So ratio analysis एक चैप्टर जो थोड़ा अपने को आइडिया है, जिसका सुना हुआ है, शायद ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हम लोग ने किया भी है, याद नहीं होगा, बट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये। वाई पता है? बिकॉज इसमें से क्वेश्चंस आते हैं कंपलसरी वाले पार्ट में। तो अगर तुम लोगों को पता होगा कि एमसीक्यू कंपलसरी आता है, देखो ये एमसीक्यू आने की वजह से है ना, it has become very necessary कि आप कोई भी चैप्टर ऑप्शन में नहीं छोड़ सकते, क्योंकि अगर उस चैप्टर में से क्वेश्चन आ गया एमसीक्यू में तो, और एमसीक्यू में कोई ऑप्शन नहीं मिला आपको, देन इन दैट केस क्या करोगे? So therefore it becomes very necessary कि we do all the chapters in the best manner possible, so that अपन अगर मैक्सिमम स्कोर करने का सोच रहे हैं तो तभी पॉसिबल हो पाएगा। तो on that note guys, we are starting with this landmark chapter जिसका नाम है रेशियो एनालिसिस। दो चीजें मैं इधर बता देता हूं कि गारंटीड टेन मार्क्स के लिए आने वाला है। सो एक्सपेक्टेड वेटेज अगर आप मुझे पूछते हैं तो यार बहुत बड़ा वेटेज है इसका, मैं इसको बोल दूंगा कि भाई सिक्स टू टेन मार्क्स का इसका वेटेज है on an average for sure. And दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो आप लोगों को यहां पे लिखनी चाहिए, गौर फरमाना चाहिए, and that is going to be that many times asked in compulsory question. Yes guys, तो अगर ये कंपलसरी में आ रहा है, ठीक है, और एमसीक्यू, तो अगर ये अपने को पता है कि भाई कंपलसरी में आ रहा है या फिर एमसीक्यू में आ रहा है, then in that case it becomes our responsibility that we do it in the best manner possible, right? चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कि ये रेशियो क्या होता है। मैं आपको एक बात बताऊं, रेशियो ऐसी चीज है ना जो आपको कंपैरिजन के लिए सबसे बेस्ट काम में आएगी। मैं आपको एक एग्जांपल के साथ स्टार्ट करता हूं। जैसा मैंने आपको बोला है कि यार अपने पास बहुत सारे एग्जांपल्स है, वो एग्जांपल से कनेक्ट करते जाएंगे। और एक चीज मैं आप लोगों को बता दूं कि ये वाले चैप्टर में बहुत सारे फॉर्मूलाज हैं और स्टूडेंट्स का ये एक आदत होता है कि वो फॉर्मूलाज करेक्ट रट्टा मारने का कोशिश करता है, you know rote oriented learn करने का कोशिश करता है। That should never be the scenario at this level guys. Intermediate और फाइनल लेवल पे इतने सारे सब्जेक्ट्स के इतने सारे फॉर्मूलाज होते हैं कि अगर अपन लोग उसको रट्टा मारने जाएंगे ना, रोट ओरिएंटेड रखेंगे ना, then in that case we will never be able to remember it और एग्जाम में ना सब चीज जंबल हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे बेस्ट अप्रोच क्या है, उन रेशियोज को, उन फॉर्मूलाज को, पूरा ओवरऑल सब्जेक्ट के फॉर्मूलाज को समझने की कोशिश करो। आई थिंक मेरा आ, कल जब कॉस्टिंग का बैच था तभी मैंने तुम लोगों को यही बताया था that we will try to derive the formulas. Derive करने में थोड़ा सा टाइम कभी-कभी ज्यादा चले जाता है एंड डिराइव करने में कभी-कभी थोड़ा सा एक एक्स्ट्रा एफर्ट लग जाता है, बट उसका जो एंड रिजल्ट है ना वो आपके साथ लाइफ टाइम तक रहेगा। ठीक है ना। एक शाहरुख खान का डायलॉग है, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे का, ए, मेरी माँ हमेशा कहती थी दैट दो रास्ते होंगे, एक आसान रास्ता, एक मुश्किल रास्ता। ठीक है, आसान रास्ते से जल्दी पहुंच जाओगे बट वो मंजिल ज्यादा टाइम तक आपके साथ रहेगी नहीं। मुश्किल रास्ते से जाओगे ना तो टाइम लगेगा बट जहां पे पहुंचोगे ना वहां से आपको कोई हिला नहीं पाएगा। And therefore let's take the मुश्किल रास्ता, which is derivation and which is doing the formulas in the classroom itself. जब मैं क्लासरूम से बाहर जा रहा हूं तब तक अगर मैंने कुछ दस फॉर्मूलाज, दो फॉर्मूलाज, जितने भी फॉर्मूला कराए वो फॉर्मूला आप लोगों को on the tip of the tongue होने चाहिए। प्लस मेरा सजेशन तो ये रहेगा कि एक फॉर्मूलाज का सेपरेट बुक भी बना के चलते रहना, सो दैट एग्जाम टाइम पे we can use that also for our reference. ठीक है गाइस, सो इस पॉजिटिव नोट के साथ अपन लोग स्टार्ट करते हैं। रेशियो, मेरे को बताओ ये वर्ड रेशियो का मीनिंग क्या होता है, क्या होता है रेशियो? सर अभी हम लोग कहां आपको detail point to point explain करने लगे, तो therefore I will give you an explanation. Ratio का मतलब होता है relationship between any two numbers. कोई भी दो नंबर के बीच का रिलेशनशिप वो बता सकता है। सो इन एरिथमेटिक टर्म्स इसको बोलते हैं। सो अगर मेरे को बोलना है कि भाई रेशियो क्या है, तो बेसिकली एक सिंपल लैंग्वेज में, एक मतलब कोई स्कूल का बच्चा भी पढ़ना चाहता है तो वो भी पढ़ सकता है, वो लैंग्वेज में अगर मेरे को रेशियो का मतलब बताना हो तो फिर मैं बोलूंगा ratio is relationship between two figures, जिसको अपन बोलते हैं numbers, in arithmetic terms. Arithmetic का मतलब समझते हैं? Maths, maths, in mathematical terms, in arithmetic terms. And ये कहां पे यूज होता है रेशियोज पता है? मेजरली दो जगह पे यूज होता है, एक इंटरनल कंपैरिजन में और एक एक्सटर्नल कंपैरिजन में। So this ratios is mainly used for two things, analysis and comparison. क्या मैं बोला? Analysis and comparison. और एक इसका भी मस्त एग्जांपल देता हूं मैं आपको। ये कई बार एक्सटर्नल एनालिसिस एंड कंपैरिजन में भी यूज होता है एंड ये कई बार इंटरनल एनालिसिस एंड कंपैरिजन में भी यूज होता है। सर ये कैसे इंटरनल में भी यूज हो रहा है, एक्सटर्नल में भी यूज हो रहा है? तो आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं। समझो आप लोग ने अभी मेरे साथ फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं, ठीक है, मैं आप लोगों के मॉक टेस्ट लूंगा, मॉक टेस्ट 1, मॉक टेस्ट 2। अब अगर से फॉर एग्जांपल आपको मॉक टेस्ट 1 में, ठीक है, मॉक टेस्ट 1 में आपको आए 70 मार्क्स आउट ऑफ 100 और मॉक टेस्ट 2 में आपको आए 85 मार्क्स आउट ऑफ 100, तो क्या आप कंपैरिजन कर सकते हो इन दोनों का? बोलो हाँ कि ना? आप कंपैरिजन करोगे क्या कि एक में 70 आउट ऑफ 100 आए, दूसरे में 85 आउट ऑफ 100 आए, क्या कंपेयर कर सकते हैं? The answer is yes. क्या इन दोनों का एनालिसिस कर सकते हैं? द आंसर इज यस कि हाँ यार, मेरे को पहले 70 था, फिर सर का लेक्चर अटेंड किया तो अब 85 मार्क्स हो गया। सो इन शॉर्ट, इन शॉर्ट ये, ये, ये एक रेशियो है। ये देखो, ये 70 out of 100, relationship between two figures expressed in arithmetic terms, 70 by 100, 100 में से 70 आए, ठीक है, 100 में से 70 आए, सो 100 में से 70 आए, 85 आए 100 में से। अब उन दोनों को मेरे को कंपेयर भी करना है, एनालाइज भी करना है, और वो इंटरनल है, मतलब मेरे ही मार्क्स है भाई, तुम्हारे एफएम का मैंने टेस्ट लिया, तुम्हारे ही मार्क्स है, सो तुम्हारे ही पास्ट का, तुम्हारे ही फ्यूचर का कंपैरिजन हो गया। जब इंटरनली किसी कंपनी का ही पास्ट का और फ्यूचर के रेशियोज का एनालिसिस एंड कंपैरिजन भी यूज करते हैं अपन लोग by taking the help of ratios. दूसरा इज एक्सटर्नल। एक्सटर्नल में हो जाएगा से आपका, ठीक है, सो यू एंड आपको स्कोर किया 85 आउट ऑफ 100 एंड सामने और एक है आपका फ्रेंड, उसने स्कोर किया 75 आउट ऑफ 100। अब आप क्या इन दोनों में कंपैरिजन कर सकते हैं? यस। क्या आप एनालिसिस कर सकते हैं? यस। आप बोलेंगे कि यार ये यू आप अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, आप कौन सा नोट्स यूज कर रहे हैं बेटा, आपने कौन से प्रोफेसर के लेक्चर्स देखे? ओ ओ ऐसा। सो क्या हो रहा है यहाँ पे, एक्सटर्नली भी आप एनालिसिस एंड कंपैरिजन कर पा रहे हो between two firms, right? So यहाँ पे एक्सटर्नल कंपैरिजन किसका हो रहा है? Between two firms. So you can say ये एक अपनी firm comparison with other firms. अभी अंडरस्टैंडिंग गाइस कैसे ratio is used for analysis and comparison, और एनालिसिस एंड कंपैरिजन खाली इंटरनली नहीं, एक्सटर्नली भी, एक्सटर्नली नहीं, इंटरनली भी। यार बहुत जगह पे ये यूज होता है। मैं आपको बता रहा हूं, ये जो स्टॉक मार्केट तुम लोग सुनते हो ना, stock market, stock market sir सीखना है, ये पूरा का पूरा स्टॉक मार्केट आप बिलीव नहीं करोगे रेशियोज के ऊपर ही बेस्ड है, 101%। मैं आपको एक एग्जांपल दूं, प्रैक्टिकल एग्जांपल देखना चाहोगे आप लोग? एक बहुत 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 नामचीन वेबसाइट है, वेबसाइट का नाम है स्क्रीनर, ठीक है। अगर कोई भी बंदा, कोई भी पर्सन स्टॉक मार्केट में काम करता है, डील करता है या कुछ करता है, तो वो बाय डिफॉल्ट स्क्रीनर तो यूज करता ही करता है। तो सर हमारे को क्यों बता रहे हो आप ये स्क्रीनर के बारे में? आओ मैं इसका रीजन बताता हूं। ये देखो आपको दिख रहा है इधर, ये वेबसाइट दिख रहा है स्क्रीनर डॉट इन गाइस, बोलो ना, बोलते क्यों नहीं? ये देखो इधर इधर इधर, ये देखो, ये देखो ऊपर ऊपर देखो, यहाँ पे स्क्रीनर दिख रहा है आपको, छुप गया थोड़ा, हाँ एनीवेज, हाँ ये देखो यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीनर दिख रहा होगा, राइट। अब आप स्क्रीनर के ऊपर जाके कभी ऐसे एनालिसिस पे कम क्लिक करो, देखो इधर मेरे को दिख रहा है, इधर टाटा मोटर्स से फॉर एग्जांपल मैंने टाटा मोटर्स के ऊपर क्लिक किया, तो ये सब जो मुझे मिल रहा है ना कंपैरिजन, ये क्या है? ये बेसिकली रेशियोज है। अब मैं आपको एक चीज बताने वाला हूं जिसके बिना कोई भी एनालिसिस इनकम्प्लीट होती है। और अगर आप लोग ये नोट कर सकते हो, इधर देखो टाटा मोटर्स के बाजू में लिखा है चार्ट, चार्ट के बाजू में लिखा है एनालिसिस, दिख रहा है? एनालिसिस के बाजू में लिखा है पियर्स क्वार्टर, फिर प्रॉफिट एंड लॉस, उसके बाजू में लिखा है बैलेंस शीट, कैश फ्लो, और उसके बाजू में लिखा है रेशियोज। जी हाँ, ये दिखा बॉस, कोई भी स्टॉक मार्केट में जो शेयर्स होते हैं ना, उसका analysis and comparison is incomplete without using this chapter, जिसका नाम है रेशियोज। कंपल्सरीली हर एक, अभी ये देखना अपन लोग जैसे ये लेक्चर होते जाएगा देखेंगे अपन लोग inventory days, days payable, cash conversion cycle, working capital days, ROC percentage, ये सारे के सारे रेशियोज अपन लोग अब अपने इसमें कंपैरिजन करने वाले हैं। So that shows that it is so very important for us This chapter is so very important for us in our practical life as well. क्योंकि यार लाइफ कहाँ, ये पी रेशियो जो तुम लोग ने कभी सुना होगा, all of that is a part of what, is a part of ratio, जो मेरे किसके लिए काम आने वाला है। Major role of ratios calculation is this analysis and comparison. Analysis के कंपनी कैसा परफॉर्म कर रहा है, कंपैरिजन के खुद के कंपैरिजन में कैसा परफॉर्म किया है लास्ट ईयर के साथ, लास्ट क्वार्टर के साथ, कंपैरिजन के मेरे इंडस्ट्री में बाकी जो मेरे प्लेयर्स है उनके साथ कैसा परफॉर्म किया है, ये सब का एक, uh, you can say accumulation is basically this chapter called as ratio analysis, जिसको, जिसको नाम दिया है इंस्टीट्यूट ने, एक ऑब्वियसली हाई लेवल का नाम देती है इंस्टीट्यूट, तो फाइनेंशियल एनालिसिस एंड प्लानिंग। मतलब इंस्टीट्यूट के आंसर में भी तुम लोग ये नोट करोगे वर्ड क्या है, एनालिसिस। और ये एनालिसिस के बेसिस पे मैं प्लानिंग करूंगा मुझे इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है कि नहीं करना है। क्लियर एवरीबॉडी? सब लोग साथ में हो मेरे? डन, समझ में आया? सो, ये काम होता है रेशियोज का, ठीक है। अब दूसरी चीज, रेशियोज का मेन यूज होता है कंपैरिजन में, but we should always have a base for its calculation. मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं। सपोज मेरे पास मेरे दो स्टूडेंट्स हैं, मेरे दो स्टूडेंट्स हैं, ठीक है ना, मेरे दो स्टूडेंट्स हैं, एक है संता और दूसरा है बंता। एक है संता तो दूसरा है बंता। संता को आए 47 मार्क्स ते बंता को आए 48 मार्क्स। मेरा क्वेश्चन है कौन बेटर है? <laughs> आएगा आएगा अभिषेक प्रियंका, तुम लोग का भी नाम आएगा जरूर। सो टेल मी, एक है संता, दूसरा है बंता। संता को आए 47 मार्क्स एंड बंता को आए 48 मार्क्स। आप मेरे को बताओ कौन बेटर है, फटाफट बताओ। आप मेरे को बताओगे कौन बेटर है, संता बेटर है ते बंता बेटर है? And the immediate answer that you are going to say is, sir सीधी सी बात है, बंता बेटर है। बट वेट, रेशियोज जब तक स्टैंड अलोन, इसको बोलते हैं स्टैंड अलोन, मतलब खाली एक ऐसे ही दे दिया ना आपको नंबर, तब तक आप कंपैरिजन नहीं कर सकते। अब मेरी पूरी बात सुनो, ते संता ने स्कोर किए 47 मार्क्स आउट ऑफ 50 मार्क्स, ते बंता ने स्कोर किए 48 मार्क्स आउट ऑफ 100 मार्क्स।
Can I से अब मेरा आंसर टोटली चेंज हो गया, राइट? सो इसके लिए इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट कि एक बेस हो और फिर दो नंबर्स का कंपैरिजन हो। अगर ये जब तक बेस नहीं पता था ना मुझे, मेरे लिए बनता बेटर था, बट जब मैंने बेस सेट किया और आपको बताया कि ओ इसको 50 में से 47 आया, उसको 100 में से 48 आया, आपका थॉट प्रोसेस और आपका आंसर चेंज हो गया। And this is what exactly ratios tells you. अगर आपको सही तरीके से एनालिसिस एंड कंपैरिजन करना है तो आपको रेशियोज का जरूरत लगेगा। अदरवाइज आपको कोई खाली 47 48 बोल के जाएगा तो आप तो बोल दोगे बनता बेटर है, बट उसका जब रेशियो निकालोगे तब पता चलेगा अरे ये तो 47 आउट ऑफ 50 है और ये 48 आउट ऑफ 100 है, ओ ये तो 47 वाला बेटर है। किसकी वजह से पता चला पता है आपको? रेशियो एनालिसिस की वजह से। And therefore it becomes very important कि अपन यस रेशियोज को यूज करें अपने रेगुलर कंपैरिजन में। इन जनरल प्रैक्टिकल लाइफ में भी बहुत बहुत ज्यादा यूज होता है। तो अब मेरे को ये तो समझ में आ गया रेशियो किसके लिए यूज होता है। बोलो बोलो चल चल गाइस, मैं अगर आप लोगों को पूछता हूं कि रेशियोज किसके लिए यूज होता है, एकदम दो थंब रूल वाली बातें, कोई भी आपको पूछेगा कि अरे ये रेशियो एनालिसिस किसके लिए यूज होता है, तो आप लोगों का आंसर क्या होगा? एकदम थंब रूल वाली बात मेरे को बताना, what will be your answer? Come on guys. Correct. And the answer is sir analysis and comparison के लिए यूज होता है रेशियो। हाँ, दोनों दोनों दोनों। सो, आज क्या सीखा हम लोग ने? हम लोग ने सीखा कि रेशियो, रेशियो यूज होता है किसके लिए? किसके लिए? एनालिसिस एंड कंपैरिजन के लिए। किसका एनालिसिस एंड कंपैरिजन? किसी भी फॉर्म का, किसी भी इंसान का, एनीथिंग ऑन दिस अर्थ, उसका अगर internal and external comparison and analysis करना है, देन इन दैट केस उसका internal and external analysis and comparison करना है, then in that case guys we will use this chapter ratio analysis. क्या बोलते हो, सही है? अब अपने लिए ये कहां पे काम आएगा? As a chartered accountant, as a cost accountant, we are going to do the analysis and comparison of what? किसका कंपैरिजन एंड एनालिसिस करने वाले हैं, ठीक है ना? सो, क्या आपके मार्क्स का एनालिसिस एंड कंपैरिजन होने वाला है इस चैप्टर में? द आंसर इज नो। वो तो आप इंडिविजुअल लेवल पे अपना कर लो। तो आप किसका यहाँ पे एनालिसिस एंड कंपैरिजन करने वाले हो, मैं आपको बताता हूं। यहाँ पे ये देखो ना स्क्रीनर, बॉस लाइफ में आगे जाके अपने को अपने क्लाइंट के लिए ये करना है, आगे जाके अपने को अपना, अपने पास समझो कोई क्लाइंट आया और बोला मिस्टर संकल्प आप तो यार बहुत बड़े फाइनेंस के एक्सपर्ट हो, प्लीज मेरे को बताओ ना कौन सी कंपनीज में मैं इन्वेस्ट करूं। अब ऐसी कंपनीज में मैं उनसे इन्वेस्ट करवाऊंगा जिनका ROC, return on capital employed, फिलहाल खाली सुन लो, जिनका आरओसी बहुत अच्छा है। अब इधर देखो, सपोज यहां पे मेरे पास पांच कंपनीज है और उनका मैं आरओसी देख रहा हूं, जिसका हाईएस्ट आरओसी है उसको मैं चूज कर रहा हूं, ठीक है। तो मेरे पास क्लाइंट आया, क्लाइंट मुझे पैसा देगा, वो पैसा मैं क्लाइंट के बिहाफ पे इन्वेस्ट करूंगा। कौन सी कंपनीज में इन्वेस्ट करूंगा? जिसका आरओसी ज्यादा है। तो ROC, debtors period, current liabilities, current assets जिसको बोलते हैं करंट रेशियो, ये सब क्या है बेसिकली? ये सब है, बोलो बोलो, चल चल, ये देखो इधर जो आप लोगों जो रेशियोज निकाला है अपन लोग ने, वो किस बेसिस पे निकाला है? अगर तुम लोगों को रेशियोज के बाजू में तीन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीजें दिख रही होगी, क्या दिख रहा है ये देखो, कभी भी याद रखना रेशियोज के साथ ये तीन चीज जुड़ी हुई ही होगी। दुनिया का कोई भी एनालिसिस चार्ट देख लो, और ये जो रेशियोज अपन लोग आज कर रहे हैं ना, बड़े बड़े फंड मैनेजर्स जिनके पास दस बीस हजार करोड़ से भी ज्यादा का फंड होता है ना, वो भी ये चैप्टर को यूज करते हैं in their practical life. And वो रेशियोज किसका कंप्यूट करते हैं? वो रेशियोज कंप्यूट करते हैं एक एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का। और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में कौन सी तीन मेजर चीजें आती है? That's right, profit and loss account, balance sheet account and cash flow statement. अगर ये तीनों मैंने एनालाइज कर लिया किसी कंपनी का, इतना तो आप लोग भी समझते होंगे कि मुझे एक आइडिया आ जाएगा कि ये कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। मानते हो कि नहीं? मानते हो कि नहीं? एक बार मुझे पता चल गया कि मैं कौन सी कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है, फिर उस बेसिस पे मैं इन्वेस्टमेंट कर पाऊंगा। तो सर क्यों फिर लोग इतना सारा पैसा आ, हार जाते हैं स्टॉक मार्केट में? हम लोग ने सुना है कि यार इसका तो पूरा मतलब घर बिक गया स्टॉक मार्केट में, क्योंकि वो ये एनालिसिस नहीं करते हैं। जो करते हैं वो कल मैंने आप लोगों को एग्जांपल दिया था, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स लाइक राकेश झुनझुनवाला, दस हजार से दस हजार करोड़ का जो सफर है वो किसकी वजह से तय किया उन्होंने? ये रेशियोज को एनालाइज करते थे वो रेगुलर बेसिस पे, profit and loss, balance sheet, cash flows. यार ये तो अपनी जिंदगी है, ये तो अपनी जिंदगी है, और आप लोगों को दिख भी रहा है स्क्रीनर पे। अभी क्लियर? कोई भी, मतलब मैं आपको बोल रहा हूं दुनिया का कोई भी बंदा ले लो, वो आपको बोलेगा अगर वो सक्सेसफुल है तो वो स्क्रीनर यूज करता ही होगा। स्क्रीनर मतलब बेसिकली एक टूल, स्क्रीनर जैसा और भी कोई टूल हो सकता है जहां पे ये सब एनालिसिस मिलता है। किसका एनालिसिस एंड कंपैरिजन कर रहे हैं? रेशियोज फाइंड करने के लिए। क्यों कर रहे हैं रेशियोज? एनालिसिस एंड कंपैरिजन के लिए, इंटरनल एंड एक्सटर्नल, बराबर है। अब मुझे एक बात बताओ, यहां पे है ना ये टाटा मोटर्स का, ये देखो इधर ये लोग ने जो रेशियोज दिया है ना, ये किधर गया रेशियोज? हाँ ये रहा, ये देखो इधर ये लोग ने जो रेशियोज दिया है, ये टाटा मोटर्स का रेशियोज है, ठीक है, ये टाटा मोटर्स का रेशियोज है मार्च 2013, मार्च 2014, मार्च 2015। मुझे एक बात बताओ, ये एनालिसिस एंड कंपैरिजन के लिए ये रेशियोज यूज करेंगे, ये इंटरनल है या एक्सटर्नल है? ये इंटरनल कंपैरिजन एंड एनालिसिस हुआ या एक्सटर्नल कंपैरिजन एंड एनालिसिस हुआ? चलो बोलो बोलो, टेल टेल बोलो, ये इंटरनल एनालिसिस एंड कंपैरिजन हुआ या एक्सटर्नल एनालिसिस एंड कंपैरिजन हुआ? ये टाटा मोटर्स का ही मार्च 2013, मार्च 2014, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 25, 26 सबका नंबर्स है। करेक्ट? कैन आई से ये इंटरनल हुआ? एग्जैक्टली। देखा आप लोगों, सब चीजें सामने प्रैक्टिकली अपने को दिख रही है। अब यही मैं टाटा मोटर्स के साथ, से फॉर एग्जांपल मैं कुछ साथ में तीन चार और कंपनीज को ऐड कर देता हूं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं होम पे आ गया, इसके स्क्रीनर के होम पे आ गया। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे दो तीन चार कंपनीज डाल देता हूं और बोलता हूं मेरे को उनका सबका रेशियो साथ में दिखाओ, आरओसी साथ में दिखाओ, समझ रहे हो? देन इन दैट केस वो क्या हो जाएगा, एक्सटर्नल कंपैरिजन। अच्छा एवरीबॉडी, ये देखो, ये रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का अपने पास सारा डिटेल्स आ गया। अब सुनो, इधर देखो, ये पीई रेशियो किसी ने वर्ड यूज किया था, सब लोग ने सुना होता है, क्या होता है अभी वो सीखेंगे। अब यहां पे तुम लोगों को दिख रहा है, ये देखो company Reliance, IOCL, BPCL, HPCL, MRPL, CPCL, Gandhar oil refinery. Can I से ये सब के करंट मार्केट प्राइस और पीई रेशियो देखो, इधर पीई दिख रहा है ना, कोई पीई पीई चिल्ला रहा था, पीई रेशियो दिख रहा है। अब ये कंपैरिजन क्या हुआ, रिलायंस का पी ट्वेंटी सिक्स है, आईओसीएल का इलेवन है, बीपीसीएल का नाइन पॉइंट फाइव थ्री है। ये कंपैरिजन एंड एनालिसिस क्या हुआ बेटा? करेक्ट, ये हुआ external analysis and comparison. Clear everybody? Practically सब चीजें समझ रही है, मजा आ रहा है तुम लोगों को? डन। कभी भूलोगे अभी ये? आई एम श्योर कभी नहीं भूलेंगे। तो रेशियोज में अपन क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? Internal and external comparison, analysis and comparison. किसका? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का बेटा, किसका? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का। किसका? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का। और इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में, इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में क्या-क्या आएगा? अपने तीन मेजर फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो प्रैक्टिकली आप लोगों को बता दिया है। दुनिया, पूरी दुनिया वही तीन चीज यूज करती है analysis and comparison of internal external चीजों के लिए। क्या है वो तीन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स? कभी मत भूलना। मैं, मैं देखो एक बात बताता हूं, जैसा मैंने तुम लोगों को बोला था कि I also teach at final level, और वो तो और भी मेरा फोर्टे है, ठीक है, inter final financial management, cost C W A हो, सी एम ए हो या फिर सी ए हो, तो मुझे पता है कि आप लोगों का माइंड मुझे किस लेवल पे डेवलप करवाना है, सो that, सो दैट आप लोगों को आगे जाके, मतलब बेस फाउंडेशन इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग कर दूंगा कि आगे जाके तुम लोगों के लिए it will always be easy to manage everything, specially this subject of finance. मुझे बताओ कौन से तीन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के ऊपर हमेशा अपन लोग रिलाई करेंगे? द आंसर इज सबसे पहला प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, जिसको अपन बोलते हैं P N L account. Am I right? Done. दूसरा, ओ, ओ, हम्म। दूसरा अपन लोग देखेंगे बैलेंस शीट। आहा हा, बैलेंस शीट प्लस तीसरा कैश फ्लो, क्योंकि कैसा है ना, आप कई बार प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और बैलेंस शीट में तो घुमा सकते हो, कैश फ्लोज तो जो है वो है, दिखेगा भाई रियल में रोकड़ा है कि नहीं इस कंपनी के पास। जब तीनों को साथ में एनालाइज एंड कंपेयर करते हैं ना, तब सीरियसली समझ में आता है कि यार कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। क्योंकि आप एक जगह पे कुछ विंडो ड्रेसिंग कर लोगे, विंडो ड्रेसिंग समझ लो, विंडो ड्रेसिंग मतलब मैनिपुलेशन इन अकाउंट्स। आप एक जगह पे कुछ ऊपर नीचे कर लोगे, तीनों जगहों पे आप मैनिपुलेशन करना नहीं हो पाएगा, मुश्किल है। तो इसके लिए वी विल ऑलवेज टेक, इसको बोलते हैं cash flow statement. Are we clear guys? समझ में आ गया? लर्न रट्टा मारना पड़ा या ऑटोमेटिकली विद द फ्लो आ रहा है तुम लोगों को ये सब? यही चाहिए मुझे। फटाफट लिख लेंगे आप लोग, ये भी आप लोग भी लिख लो तो एकदम सबकॉन्शियस माइंड में चीजें स्टोर होती जाएंगी। कम ऑन, राइट एवरीबॉडी। जैसे ही हो जाता है एक बार डन बोल देना। सो भाई ये समझ में आ गया सर कि अब अपने लिए profit and loss account, balance sheet and cash flow बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिकॉज इसी को यूज करेंगे अपन लोग रेशियोज कैलकुलेट करने के लिए, ताकि एनालिसिस एंड कंपैरिजन कर सके of internal and external data. वाह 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 वाह, राइट, ओके। चलो अब अगर कोई मुझे पूछे कि भाई देखो मेरे को एनालिसिस करना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, मेरे को पता चल गया कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में अभी तीन चीजें मेनली होती है, और ये तो चलो मुझे तो पढ़ाया जाता ही है, बट इन जनरल अभी तो मैंने स्क्रीनर पे भी देख लिया तो मुझे पता चल गया कि यार ये profit and loss account, balance sheet, cash flow बहुत इंपॉर्टेंट है। मानते हो कि नहीं? मानते हैं सर। अगर कोई बेसिक, देखो मैं अभी एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट तुम लोग के साथ ऐसे ही डिस्कस करता हूं, कोई बोले basic profit and loss account बनाओ, तो क्या अपन लोग बना सकते हैं क्या? बचपन से करते आ रहे हैं यार, कोई साइंस का स्टूडेंट है तो भी फाउंडेशन में किया होगा, बीकॉम में किया होगा। तो चलो आओ एक मस्त वाला ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट बनाते हैं, अपनी पुरानी यादें ताजा कर लेते हैं, सो दैट अभी ये जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एनालाइज करना है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का थोड़ा एक ग्रिप आ जाए।
और एक बात बोलूं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाने के कई तरीके आ गए। एक तो ये टी फॉर्मेट है, एक स्टेटमेंट फॉर्मेट है, एक मैं आपको स्क्रीनर का फॉर्मेट बताऊंगा, एक मार्जिनल कॉस्टिंग का फॉर्मेट है, अलग अलग फॉर्मेट। कोई अपने को टेंशन लेने की जरूरत नहीं। कोई भी चीज हो, एक बात हमेशा याद रखना, one plus one is equal to two ही रहने वाला है, सिंपल, ठीक है। So let's make a simple trading PNL account, but मैं जैसे बना रहा हूं मेरे साथ बनाते जाना, वही है जो अपन सब बनाते हैं, बट एक, एक, एक थोड़ा सा उसको फाइनेंशियल स्टेटमेंट वे में मैं बनाऊंगा। तो देखो, सबसे पहले कहना है इसे अपन लोग भी लिखते हैं ओपनिंग स्टॉक, आप लोग भी लिखते हैं ओपनिंग स्टॉक। सिर्फ एक रिकलेक्शन है कि भाई ओके, अब अपने को पता है कि जब यार अपने को रेशियो के लिए फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही यूज करना है तो आता तो हो अपने को फाइनेंशियल स्टेटमेंट बेसिक तो आता हो, तो चलो एक बेसिक जो अपने को आता है वही फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना देते हैं। तो टू ओपनिंग स्टॉक है, फिर डेबिट साइड पे आता है to purchases, to direct labour या टू डायरेक्ट एक्सपेंसेस। कहना इसे ये डेबिट साइड की चीजें हो गई। अगर मेरे को क्रेडिट साइड की चीजें लिखनी हो तो भाई सबसे पहले मैं लिखता हूं बाय सेल्स, इधर मैं लिख देता हूं बाय क्लोजिंग स्टॉक। जैसे ही मेरा ये काम हो जाता है मेरे को मिल जाता है इधर टू ग्रॉस प्रॉफिट, बोलो हाँ या ना, बराबर है। ये ग्रॉस प्रॉफिट यहाँ पे कैरी फॉरवर्ड हो जाता है, यहाँ पे मैं लिख देता हूं बाय ग्रॉस प्रॉफिट, बोलो हाँ या ना, बिल्कुल सही सर। अब मेरे डेबिट साइड की चीजें आना चालू हो जाती है, तो मेरे जितने भी ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस हैं मैं सबसे पहले उनको यहाँ पे लिख दूंगा। एंड मेरा अगर कोई ऑपरेटिंग इनकम है उसको मैं यहाँ पे लिख दूंगा। अब मेरा एक क्वेश्चन है तुम लोगों से, यार ये ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस क्या होता है? तो let me tell you, any expense done on a day to day basis for running of the business is called as operating expense. Simple. तो पहले कभी भी आपको डेबिट करना है यहाँ पे ऑपरेटिंग एक्सपेंस, जैसे कि sir example rent of office, printing and stationery, staff salary, ये सारे के सारे ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है। तो सर ऑपरेटिंग नहीं हुआ तो दूसरा वर्ड क्या होता है? नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस। सर जैसे कि loss on sale of asset, क्या सेल ऑफ एसेट मैं डे टू डे बेसिस पे करने वाला हूं? नहीं सर। तो उसके ऊपर प्रॉफिट या लॉस हुआ तो वो क्या हुआ? नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस और नॉन ऑपरेटिंग इनकम। कभी भी ध्यान रखना ये दोनों का बाइफर्केशन आपको पता होना चाहिए। पूछो क्यों? मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, ठीक है। अभी समझो मैं रिलायंस का profit and loss account analysis कर रहा हूं, profit and loss account analysis कर रहा हूं। ध्यान से देखना, देखो एक चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट कैसे एनालिसिस करता है, समझना उसको। मैंने देखा PNL account of, uh, Reliance Industries Limited, दो साल का मैं तुम लोगों को पीएनएल अकाउंट बताता हूं, ठीक है। हम्म।
ठीक है, ये है से फॉर एग्जांपल 2025 का, और से ये है, ये ये 2026 का है फॉर एग्जांपल, और ये 27 का है, और ये 2027 का है। अब सुनना, ग्रॉस प्रॉफिट आया 10,000 क्रोर्स, ठीक है, डन सर। इधर मैंने लिख दिया टू एक्सपेंसेस, ठीक है, मेरा टू एक्सपेंसेस है इधर 1000 करोड़, ओके सर। इसमें और एक एक्सपेंस है, ये मेरा ऑपरेटिंग एक्सपेंस है, इसमें मैं नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी इधर ही इंक्लूड कर देता हूं और ये हो जाता है 7000 करोड़। मतलब समझ रहे हो, 1000 करोड़ का मेरा ऑपरेटिंग एक्सपेंस और 6000 करोड़ का मेरा नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस। ओ ऐसा, और उसकी वजह से यहां पे मेरा नेट प्रॉफिट आ रहा है 3000 करोड़, मेरा नेट प्रॉफिट आ रहा है 3000 करोड़। अब इसका कंपैरिजन यहां पे आ जाता है, से फॉर एग्जांपल नीचे। अब यही मैं लेता हूं, मैं लेता हूं यहां पे 2026 का ही ले लो कोई और कंपनी से टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स, ठीक है। अब ये टाटा मोटर्स का मैं देख रहा हूं, ग्रॉस प्रॉफिट है से 8000 करोड़ और इसका टू एक्सपेंसेस है से 1000, ठीक है, चलो लेते हैं इसका 5000 करोड़ का इसका ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है, ठीक है, इसका 5000 करोड़ का ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस है, तो इधर मैंने लिख दिया 5000। इसका नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस कुछ है ही नहीं, इसका नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस कुछ है ही नहीं। तो मेरे को बताओ इसका भी नेट प्रॉफिट कितना आया, 3000 करोड़ आया। इधर खाली अपन लोग लिख लेते हैं zero non operating expense, zero non operating expense. अब आप मेरे को बताओ आप कौन सी कंपनी में इन्वेस्ट करोगे? प्रॉफिट तो दोनों का 3000 करोड़ 3000 करोड़ ही है। Which company will you invest in? सोच समझ के बताना, थोड़ा सा हाई लेवल है तुम लोगों के लिए, बट मैं फिर मैं तुम लोगों को मेरा भी बताऊंगा मैं कैसी कंपनी में इन्वेस्ट करूंगा। देखो दो कंपनीज है, रिलायंस, टाटा मोटर्स। जानबूझ के मैंने दोनों का नेट प्रॉफिट 3000 करोड़ रखा है ताकि कंपैरिजन में थोड़ा आप लोग कंफ्यूज हो जाओ, बट उसके जो इंटरनल चीजें हैं ना उससे मैं आपको बता पाऊंगा कि किसमें इन्वेस्ट करना चाहिए।
दो मिनट दूंगा, कोई मेरे को घाई नहीं है, सोच समझ के बताओ। चलो मेरे पास आंसर्स आना स्टार्ट हो गए हैं एंड एज एक्सपेक्टेड पब्लिक बोल रहा है कि सर टाटा मोटर्स में ले लो ना, उसका नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस नहीं है। ऐसा नहीं होता। अब ध्यान से सुनना मेरी बात को। ऑपरेटिंग एक्सपेंस का मतलब क्या? ऑपरेटिंग एक्सपेंस मतलब डे टू डे वाले एक्सपेंसेस, कहना इसे मतलब वो हर साल मेरे एक्सपेंसेस होने ही वाले हैं। नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस का मतलब क्या कि वो मेरा एक बार हुआ, हर बार होगा क्या non operating? Answer is no. जैसा मैंने आपको एग्जांपल दिया, loss on sale of fixed asset या loss on sale of investment, तो मैं थोड़ी फिक्स्ड एसेट और इन्वेस्टमेंट कोई हर साल हर रोज बेचने वाला हूं, ये तो कभी कभार मैंने पांच साल में एक बार बेच दिया। और कोइंसिडेंटली 2026 वो ईयर था जब रिलायंस ने वो बेचा और उसको इतना बड़ा लॉस हुआ। कोई हर साल वो ये सेम चीज करने वाला है क्या? The answer is no. तो अब नेक्स्ट ईयर पे आ जाओ, 2027 पे आ जाओ। रिलायंस के अब पीएनएल अकाउंट ओपन करते हैं अपन वापस से। उसका जो इधर ग्रॉस प्रॉफिट आया, ग्रॉस प्रॉफिट तो भाई day to day income and expense से ही आया, तो वो 10,000 करोड़ है। अब यहां पे मैं लिखता हूं मेरा टू एक्सपेंसेस, ऑपरेटिंग एक्सपेंस जो हर बार होना है वो तो होना ही है, क्योंकि ये तो डे टू डे एक्सपेंसेस है, ये तो रेगुलरली जो स्टाफ कॉस्ट है every year every month every day जो इनकर होना है, स्टेशनरी कॉस्ट है, मेरा रेंट है, बाकी सब चीजें जो ऑपरेटिंग है जो भाई धंधा चालू रखने के लिए चाहिए वो तो होने ही वाली है। ये हो गई तो हो जाती है मेरी 1000 करोड़। अब मेरे को बताओ क्या नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस हर साल होता है क्या? The answer is no. और जैसे ये नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस जो खाली एक ही साल में आया, बाकी तो रोज रोज नहीं आने वाला है, अगर वो हट जाए तो मालूम पड़ता है यार क्या कंपनी का प्रॉफिटेबिलिटी है। और वही हमारी टाटा मोटर्स, टाटा मोटर्स का लास्ट ईयर भी कोई नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस नहीं था, <coughs> ये बार भी नहीं है, बट उसका भी ग्रॉस प्रॉफिट 10,000 करोड़ है। और उसका मैं अगर एक्सपेंस लेता हूं यहाँ पे तो समझो ऑपरेटिंग एक्सपेंस उसका भी 5,000 करोड़ जो होना है वो तो होना ही है ना, समझो होना है वो तो होना ही है, बस उसका ग्रॉस प्रॉफिट है 8,000 करोड़, उसका भी 5,000 करोड़ का जो ऑपरेटिंग एक्सपेंस है वो तो होना ही है। ऑपरेटिंग एक्सपेंस है तो आप भाग के जा ही नहीं सकते। नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस एक बार बार हो गया हो गया। अब इसका नेट प्रॉफिट देखो, it is still going to be 3,000 crore only. और मुझे पता चलता है यार रिलायंस तू तो देव मानुस निकला, तू तो देव मानुस निकला, समझ रहे हो? सो एक नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस को एनालाइज जब मैंने किया from the eyes of a expert, from the eyes of a chartered accountant, cost accountant, तो मुझे समझ में आया कि यार रिलायंस इतना भी बुरा नहीं है जितना इधर दिख रहा है। भाई दोनों का नेट प्रॉफिट 3000 3000 दिख रहा है, बट वो तो खाली नॉन ऑपरेटिंग की वजह से। जब ऑपरेटिंग लेवल पे मैं देखता हूं तो भाई ये कंपनी तो बहुत अच्छा कर रही है।
मतलब पांच साल में एक बार ये थोड़ा ऐसा आएगा, बाकी अदरवाइज तो कंपनी मस्त कर लेगी। और आप फ्यूचर के लिए कोई भी कंपनी में उसके फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट करते हो तो आपने 2026 का ये देखा, अब आप देख रहे हो यार ये एक बार नॉन ऑपरेटिंग हो गया, अब हर बार तो होगा नहीं, जब नेक्स्ट ईयर नहीं होगा तो कंपनी का प्रॉफिट देखो तीन गुना, three times of Tata Motors, ये कंपनी का शेयर आगे बढ़ेगा, मैं इस कंपनी में इन्वेस्ट करूंगा। थोड़ा बहुत समझ में आया तुम लोगों को कैसे एनालिसिस एंड कंपैरिजन एंड क्या दिमाग में चलता है, थोड़ा सा फील आया? ये तो देखो अभी बात चल रही थी, इसके लिए मैंने एक बार तुम लोगों को ये एग्जांपल दे दिया और कनेक्ट करवा दिया, बट सच्ची अच्छी बोलना समझ में आया क्या तुम लोगों को? अगर समझ में आया ना तो मैं बता सकता हूँ यहां से मजा आने वाला है। और कैसा लगा आपको ये एग्जाम्पल, चलो वो भी बता दो। सही था ना? करेक्ट? क्या पर्सपेक्टिव निकल के बाहर आया ना वैसा। सो इसके लिए ऑपरेटिंग एक्सपेंस बोलो, राइट, ओके। तो इसलिए ऑपरेटिंग एक्सपेंस ऑपरेटिंग इनकम को मैं हमेशा अलग-अलग ही रखता हूं। और ये जो मुझे प्रॉफिट मिलता है ना, मैं इसको बोलता हूं टू ऑपरेटिंग प्रॉफिट। मैं इसको मेरी भाषा में, मैं इसको मेरी भाषा में बोलता हूं to operating profit, to operating profit. ए समझे गुरु एवरीबॉडी। तो सर ऑपरेटिंग एक्सपेंस और उसका क्या लिखेंगे ना, किसने मना किया? अब मैं क्या बोलता हूं, इसी को इधर ब्रॉड फॉरवर्ड कर देते हैं, इसी को इधर ब्रॉड फॉरवर्ड कर देते हैं। इधर मैं लिख देता हूं बाय ऑपरेटिंग प्रॉफिट। देखो तुम लोग जो बनाते हो ना ये भी वही है, बस मैंने ऑपरेटिंग प्रॉफिट और ऑपरेटिंग, ऑपरेटिंग एक्सपेंस और ऑपरेटिंग इनकम को थोड़ा अलग-अलग कर दिया है, क्योंकि मेरे लिए वो बहुत क्रूशियल फैक्टर है to decide which company to invest and which company not to invest. बता रहा हूं, समझ रहे हो? चलो अब, अब मैं इसको कंटिन्यू करता हूं, अब मैं इसी को कंटिन्यू करता हूं। तो ये मेरा जो पीएनएल अकाउंट चल रहा था, ट्रेडिंग पीएनएल अकाउंट, इसको मैं टेक फॉरवर्ड करता हूं। तो इधर मेरे पास आ जाएगा बाय ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब मुझे बताओ क्या लिखूंगा मैं, बाय ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो आ गया। Operating profit is nothing but operating income और ऑपरेटिंग एक्सपेंस को ही डेबिट और क्रेडिट करके जो मेरे पास आता है। अब मैं क्या लिखूंगा, अब मैं यहां पे लिख सकता हूं टू नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस, इसको कई बार एक्सेप्शनल आइटम्स, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम्स भी बोलते हैं। तो उनको थोड़ा अलग रखने का ताकि एनालिसिस अपनी सही तरीके से हो सके। अगर शॉर्ट टर्म के लिए होता तो कौन सा बेटर रहता, क्या शॉर्ट टर्म के लिए रहता? गुड क्वेश्चन। ऐसे जो भी तुम लोग के सवाल है ना पूछते रहो घुस घुस के एकदम। शॉर्ट टर्म के लिए क्या, क्या, क्या शॉर्ट टर्म के लिए क्या रहता, चलो बताओ। फिर इधर मैं लिखता हूं बाय ऑपरेटिंग इनकम। यस, हम्म सर अगर शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट होता तो आप कौन सा चूज करते हैं सर? तो फिर तो देखो अगर शॉर्ट टर्म के लिए है तो फिर तो रिलायंस चूज करो या टाटा मोटर्स, कोई फर्क ही नहीं पड़ता, दोनों का नेट प्रॉफिट 3000 करोड़ ही है। तो शॉर्ट टर्म के लिए तो मेरे को कोई इतना टेंशन है ही नहीं। वैसे रेशियो ज्यादा करके लॉन्ग टर्म के लिए यूज होता है, लॉन्ग टर्म के लिए आपको इन्वेस्टमेंट करना उसके लिए। अच्छा इधर आ जाता है अभी by non operating expense, non operating sorry income. समझ में आ रहा है everybody? Done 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 done, okay. फिर बाद में इधर आप लिख सकते हो टू डेप्रिसिएशन, लिख सकते हो आप इधर to finance cost. Finance cost मतलब क्या, अपना जो इंटरेस्ट होता है ना, interest on debenture, interest on loan, interest on loan, interest on debenture, वो सारा। एंड फाइनली मेरे पास आ जाता है यहाँ पे नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। क्या बोलता है पब्लिक, समझ में आया? एंड then फिर इसमें अगर मैं टैक्स माइनस कर दूं तो मुझे मिल जाता है वो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो इधर तक समझ में आ गया नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। फिर नेक्स्ट इसमें अगर मैं इधर नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स में लेस कर देता हूं tax, then in that case मेरे को मिल जाता है नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। समझ में आया? इसमें अपन लेस करते हैं प्रेफरेंस डिविडेंड, इसमें अपन लेस करते हैं प्रेफरेंस डिविडेंड, क्योंकि प्रेफरेंस डिविडेंड को टैक्स का बेनिफिट नहीं मिलता है। एंड फाइनली मेरे को मिल जाता है net profit available for equity share holder. ये देखो मजाक मजाक में पूरा इक्विटी शेयर होल्डर्स। लेस अगर मैंने कोई इक्विटी वाले को डिविडेंड दिया तो ठीक, नहीं दिया तो अब ये जो मेरा बचता है वो जाएगा transfer to reserves and surplus. अभी मैं आपको एक बात बताऊं, ये मैंने ऐसे ही बनाया है, अभी तो मैं और डिटेल में जब सम्स करवाऊंगा और अच्छी तरह से करवाऊंगा, बट कैसा है ना, मैंने यहाँ पे ये लिख दिया प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, तो मुझे लगा कि चलो एक रिकलेक्शन हो जाए, बट ये जो तरीके से मैंने बनाया ना चीज को, आई एम श्योर तुम लोगों को काफी सही लगा होगा। E A T E S H, earnings after tax for equity share holders, वाह क्या बात है। चलो सो समझा ये वाला बना लिया तुम लोग ने भी, ठीक है, सेट कर लोगे नोट से, कोई टेंशन नहीं है। अब अगर मेरे को स्क्रीनर वाला देखना है तो वो लोग क्या यूज करते हैं वर्ड सी ओ जी एस और वो वाला उस हिसाब से करेंगे, तो उसका भी अपन लोग देख सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। तो ये देखो ये स्क्रीनर वाला अगर मेरे को देखना है कि भाई उन्होंने कैसे इसको प्रेजेंट किया है, तो here it is, sales less expenses operating profit, मतलब ये ऑपरेटिंग एक्सपेंस हुआ। अदर इनकम इंटरेस्ट माइनस किया है, depreciation, profit of before tax, Net profit, EPS, dividend pay out, वैसा। सो अपना भी उस उस लाइंस पे ही है, अपन ने और डिटेल्ड और बेटर वे में बनाया है। क्या बोलता है पब्लिक, राइट? डन गाइस। अब ऐसे भी बनता है, sales minus variable cost, contribution आएगा, वो सभी मैं तुम लोगों को बताऊंगा अलग अलग वेरिएशंस, बट ये एक एकदम बोलते हैं ना अ, पुख्ता प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। डन। Any doubts anybody? चलो, अगर मेरे को एक बैलेंस शीट बनाना हो तो अपना वाला ही सिंपल वाला बैलेंस शीट बनाना हो तो बना सकते हैं अपन। चलो दो मिनट दे रहा हूं मैं, देख लो, लिख लो, and then we'll start continue. चलो ओके, <clears throat> फील आ रहा है, मजा आ रहा है गाइस? नहीं। चलो नेक्स्ट इज बैलेंस शीट बनाए। बैलेंस शीट भी एकदम मतलब अलग अलग लोग की अलग अलग स्टाइल में बनती है। देखो स्क्रीनर की बैलेंस शीट दिखाऊंगा तुम्हारे को। स्क्रीनर की बैलेंस शीट कनेक्ट होगी। इक्विटी कैपिटल अपन भी वही लिखते हैं, रिजर्व्स एंड सरप्लस अपन भी वही लिखते हैं, बोरोइंग्स इसके जगह तुम डिबेंचर्स जो भी है सब लिख सकते हो। ये देखो long term borrowing, short term borrowing सब यहाँ पे आ गया। अदर लायबिलिटीज में अपना ऑब्वियसली ट्रेड पेबल्स और वो सारी चीजें होती है। Fixed asset, CWIP, current W work in progress, investment, other asset में स्टॉक, डेटर्स और वो वाली चीजें आ गई। तो ऐसा, तो ये तो थोड़ा एटलीस्ट अपन लोग को कनेक्ट हो पा रहा है यार, क्या बोलते हैं, है ना। चलो डन। सो नेक्स्ट लिखता हूं मैं, अभी एक फील के लिए बना रहा हूं मैं बैलेंस शीट।
एक बोलते हैं ना रिकलेक्ट करवा रहा हूं चीजों को कि अच्छा ये सब भी चलो अपन ने पढ़ा हुआ है, याद आ जाएगा अपने को। So we are making a balance sheet simple वाला, ऐसा जैसे अपन लोग ने अभी ये बनाया ना सिंपल वाला पीएनएल अकाउंट, वैसा ही कभी भी बैलेंस शीट होता है एज एट, ये एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए है। कभी भी याद रखना PNL account is for a particular period, PNL for a particular period. But जो हमारा बैलेंस शीट है, is it, it is what it is as at date, as at that date. ठीक है, आओ अब इस बैलेंस शीट में, यस आप तो चैंपियन हो, आपको पता ही है, दो बातें होती है, एक होता है असेट्स और एक होता है लायबिलिटीज। इधर लिखते हैं अपन लायबिलिटीज, इधर लिखते हैं असेट्स। आप बोल रहे कि सर ऐसा, कभी ऐसा सोचा है सर ऐसा क्यों नहीं, पहले असेट्स लिखते हैं फिर लायबिलिटीज, इधर अपन लोग असेट लिख लेते हैं उधर लायबिलिटीज। कुछ कंट्रीज की बैलेंस शीट में एफा भी होता है। यस यस, आप ट्राई करो ढूंढ के मुझे व्हाट्सएप करना, ऐसी कौन सी कंट्रीज है जिनमें पहले एसेट लिखते हैं बाद में लायबिलिटीज लिखते हैं, ट्राई करना ढूंढने का। चलो सबसे पहले मैं इधर लिखता हूं इक्विटी शेयर्स, तो इक्विटी शेयर कैपिटल, फिर रिजर्व्स एंड सरप्लस, हाँ फिर रिजर्व्स एंड सरप्लस। कभी सिक्योरिटीज प्रीमियम हुआ वो सब हुआ तो वो भी होता है, बट अभी अपन सिंपल वाला बना रहे हैं तो उसमें कॉम्प्लिकेशन नहीं चाहिए मुझे। फिर प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, फिर डिबेंचर, फिर करेक्ट बैंक लोन्स, फिर ट्रेड क्रेडिटर्स, फिर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। कैन आई से ये लायबिलिटी साइड हो गया भाई? हाँ भैया, ओके। एसेट साइड पे क्या आता है? फिक्स्ड असेट्स लेस डेप्रिसिएशन करके इधर नेट फिक्स्ड असेट, सिंपल। और फिर दूसरा करंट असेट्स। ओके, इस करंट एसेट में क्या क्या आएगा? करेक्ट, स्टॉक इन ट्रेड, बेटा स्टॉक इन ट्रेड आ जाएगा इसमें करंट एसेट्स में, राइट। फिर क्या लिखते हैं अपन लोग? डेटर्स, वेरी गुड। फिर चलो चलो याद करो यार, तुम लोगों को भी चीजें याद रहती है कि नहीं, मैं भी तो देखूं। हाँ, बैलेंस शीट तो कितना सिंपल है सर, कितना सिंपल है, वेरी गुड। कैश बैंक, फिर प्रीपेड, वेरी नाइस। चलो ये सब मिला के, चलो miscellaneous expenses to the extent not written off, क्या बात है, क्या बात है, चलो वो भी लिख लेते हैं, miscellaneous expenses not written off. Can I say ये सब मिला के बन जाता है अपना balance sheet. Obviously we know that this is equal to this. Done, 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 done. Basic, basic balance sheet. मुझे, मैं बोला वो अभी तुम लोगों को हाई फाई कुछ नहीं चाहिए, एकदम सिंपल जो अपन लोग बचपन से पढ़ते हैं, टी वाला बैलेंस शीट ये वही है। कोई तुम्हारा मेरे को, अ, शेड्यूल थ्री वाला अकाउंट्स वाला बैलेंस शीट, हम इसमें खुश हैं, हम इसी में प्रॉपर एनालिसिस करके देंगे, देखना। हम्म, क्लियर एवरीवन? चलो, और एक लास्ट चीज है अपने हाथ में, और वो है कैश फ्लो स्टेटमेंट। अब सीधी सी बात है, कैश फ्लो स्टेटमेंट तो सीधी सी बात है, कैश फ्लो स्टेटमेंट तो बहुत ही बड़ा होता है, ऑपरेटिंग एंड वो सब, तो एक सिंपल वाला अपन लोग ले लेते हैं। देखो इसका, देखो cash from operating activity, cash from investing and cash from financing. अब इसका डिटेलिंग नहीं करेंगे, वो तुम लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री में करते ही होगे, आई एम श्योर, uh, बनाओगे, सो वहां पे तुम लोग कर सकते हो। तो यहाँ पे we will write down third thing, cash flow statement. तो कैश फ्लो स्टेटमेंट भाई स्क्रीनर में भी खाली तीन लाइन में दे दिया है उन्होंने यार, ऑपरेटिंग, फाइनेंसिंग, इन्वेस्टिंग, सिंपल। देखो फिर ऑपरेटिंग में है पूरा कि भाई ऑपरेटिंग में क्या क्या आता है, working capital changes, profit from operations and all of that, but अपने को फिलहाल इतना डेप्थ में नहीं जाना है, तो जो अपना बेसिक है अपने को उसमें रहना है। इन्वेस्टिंग में we know fixed assets purchase sold, investment purchase sold and all of that, and then there is obviously the financing activity. So cash flow statement, cash देखना है भाई कितना पॉजिटिव है नेगेटिव है क्या है, एक बार सिनेरियो देख लेते हैं। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी मतलब धंधे से कितना कमाया, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी धंधे से कितना कमाया। फिर cash from financing, investment activity and then financing activity. Done.
Cash from investing activity and finally yes, cash from financing activity. And finally we will get cash flow of the entity. ये रहा net cash flow. Cash and cash equivalent जिसको अपन बोलते हैं, ठीक है, लिख लिया। चलो एक फील आ गया अपने को तीनों का, राइट। कहीं पे तुम लोगों को लिखना है ऑपरेटिंग इनकम और नॉन ऑपरेटिंग इनकम क्या होता है, बाद में तो मैं लिखवाऊँगा ही, उसका तो टेंशन ही मत लो बाबा, डोंट वरी। चलो ठीक है, अभी अपना एक्सप्लेनेशन वाइज तो हो गया, बाद में अपन लोग इसको और भी लिख लेंगे अच्छी तरह से, ऑपरेटिंग नॉन ऑपरेटिंग को। अब सुनो, अगर मैं फटाफट एक बार क्विक रिवाइज करूँ या देखूँ मैंने क्या क्या आज देखा है, समझा है, तो मुझे समझ में आता है कि यार रेशियो एनालिसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और रेशियो बेसिकली एक रिलेशनशिप है दो नंबर्स का, ठीक है। यूज होता है एनालिसिस एंड कंपैरिजन के लिए। ये एनालिसिस एंड कंपैरिजन मैं इंटरनल लेवल पे भी करता हूँ एंड एक्सटर्नल लेवल पे भी करता हूँ। किसका एनालिसिस एंड कंपैरिजन कर रहा हूँ मैं इंटरनल एंड एक्सटर्नल लेवल पे? फाइनेंशियल स्टेटमेंट का। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या आता है मेरा? Profit and loss account, balance sheet, cash flow statement. Profit and loss account का मैंने एक बेसिक सा फॉर्मेट बना लिया है यहाँ पे, आ, इस फॉर्मेट में obviously operating stock, purchases, direct labour, direct expenses के बाद सेल्स क्लोजिंग स्टॉक से मुझे मिल गया gross profit, to operating expense, operating income से मेरे को मिल गया operating profit, then non operating expense, exceptional या extraordinary items, depreciation, finance cost and non operating income को एडजस्ट करके मिल गया net profit before tax, tax less किया, NPAT, preference dividend, EAT, ESH जैसा तुम लोग ने लिखा, net profit available for equity share holders, equity dividend दे दिया and transfer to equity reserves and surplus जो बच जाता है। फिर रिलायंस का एक एनालिसिस किया अपन लोग ने कि कैसा एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम से या ये जो नॉन ऑपरेटिंग एक्सपेंस से अपना decision making can be affected on a long term basis. फिर अपन लोग ने समझने की कि बैलेंस शीट की कोशिश कि ये एक बेसिक बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना दिया and then cash flow statement. So far so good. तो अब तुम लोगों को क्या लग रहा है, ये जो पूरा रेशियो एनालिसिस है क्या होगा इसका ऑब्जेक्टिव? अगर मेरे को लिखना है इधर कि भाई चलो इतना मैं अभी से रेशियो रेशियो कर रहा हूँ, तो क्या होगा ऑब्जेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल रेशियोज? ये जो अभी इतना सारा मैं जो रेशियोज पढ़ने वाला हूँ इसका मुझे क्या फायदा होने वाला है? कैन आई राइट डाउन? एक तो मुझे कंपैरिजन एंड एनालिसिस के लिए काम आएगा, बराबर है। तो चलो एक तो है मेरा जो टिपिकल पॉइंट है कंपैरिजन एंड एनालिसिस of internal and external data. ठीक, दूसरा, कैन आई से कंपनी का फाइनेंशियल वेलबींग कैसा है वो भी मुझे रेशियो एनालिसिस से पता चल जाएगा, क्योंकि मैं तीन फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को एकदम इन डेप्थ एनालाइज करने वाला हूँ boss, P&L, balance sheet, cash flow statement. So can I say to check financial wellbeing of a company, financial wellbeing of a company. Okay, उसके बाद में मेरे को पता चल जाएगा कि कंपनी में लिक्विडिटी है कि नहीं। To check liquidity of the company. And last but not the least, and that basically is to simplify accounting information. To simplify accounting info. अब यहाँ पे तो इतना सारा इंफॉर्मेशन अकाउंटिंग का इंफॉर्मेशन है, बट जब मैं इसको रेशियो के लेवल पे लाऊँगा ना तो मेरे लिए कंपैरिजन काफी इजी हो जाएगा। ये मैंने क्यों लिखवाया, क्योंकि कभी-कभी दो से तीन मार्क के लिए इंस्टीट्यूट ऐसा थियोरी क्वेश्चन पूछ लेता है जिसका जवाब अब अपने को पता है, right? Please write it down. Done. Okay, on that note अब आ रहे अपन लोग फाइनली रेशियोज के ऊपर। गाइस देखो, ये पूरा माहौल बनाते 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 अब अपन लोग फाइनली पहुँचे हैं टाइप्स ऑफ रेशियोज के ऊपर। रेशियोज क्या है, क्यों है, किसका क्या यूज करने वाले अपन लोग, सब चीज अपन लोग ने यहाँ पे देख ली। अब अपन लोग बोल रहे हैं यार अब हमको रेशियोज पढ़ना है यार, ये तो बहुत काम की चीज लग रही है, स्क्रीनर भी यूज कर रहा है, बाकी लोग भी यूज कर रहे हैं। And that is where let's see what are the types of ratios, या you can say types of financial ratios. इसको चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है वर्ल्ड ओवर। इसको चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है वर्ल्ड ओवर। सबसे पहले कैटेगरी ए, क्या है कैटेगरी ए? इसको अपन बोलेंगे लिक्विडिटी। हम्म, क्या बोलेंगे इसको? लिक्विडिटी या short term solvency ratio. Liquidity slash short term solvency ratio. Second, B long term. मैं खाली अभी लिखवा रहा हूं, फिर अपन लोग उसको डिस्कस करेंगे, डोंट वरी। देखो, कोई भी कंपनी को मेरे को इन्वेस्ट करना है तो मैं देखो, मैं तो जैसा टाइप का इन्वेस्टर हूं ना, I always believe in long term in anything. अपने को लॉन्ग टर्म में ही बेनिफिट मिलेगा, ये चीज हमेशा याद रखना। शॉर्ट टर्म में कभी आपको फायदा नहीं हो सकता है। तो अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करता हूं, then in that case guys, अगर मैं लॉन्ग टर्म की बात करता हूं, देन इन दैट केस यहां पे आता है सम हाई लेवल थिंग्स, जिसको बोलते हैं लेवरेज रेशियोज या लॉन्ग टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज। जो इधर लिक्विडिटी वर्ड है ना, उधर वर्ड है लेवरेज। क्या है ये सब समझेंगे, डोंट वरी, लिख लेते हैं पहले एक बार। So leverage slash long term solvency ratio. फिर आता है मेरा टर्नओवर रेशियोज, इसको प्यार से एक्टिविटी रेशियोज भी बोलते हैं guys. And last but definitely not the least is my favourite profitability ratio. बस प्रॉफिट देने वाला है क्या ये कंपनी, वो बताओ यार, अपने को प्रॉफिट से लेना देना है। प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज। अच्छा everybody, done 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 done. चलो स्टार्ट करेंगे गाइस फर्स्ट रेशियो के साथ, and that basically is the short term liquidity, जिसको अपन लोग बोलते हैं liquidity ratios, short term solvency ratios. Short term में तुम्हारी हालत क्या है। अब इधर देखो, इक्विटी शेयर कैपिटल, लॉजिकली अपन लोग इसको डिराइव करेंगे, लर्न करने की जरूरत कभी नहीं पड़ेगी। मुझे एक बात बताओ, इक्विटी शेयर कैपिटल बराबर है, कैन आई से ये किसका फंड होता है? ओनर का फंड होता है। कैन आई से ओनर का जो फंड है क्या वो रोज रोज निकालेगा और डालेगा क्या? The answer is no. Can I से इसने तो लॉन्ग टर्म किया है, गोइंग कंसर्न। सबसे पहला अपना फंडामेंटल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ही बोलता है गोइंग कंसर्न, मतलब जिंदगी भर मेरा ये बिजनेस चलते रहेगा, बराबर कि नहीं? So equity share capital short term लग रहा है कि लॉन्ग टर्म लग रहा है आपको? बोलो बोलो, दिल से बोलो एकदम।
ठीक है सर, लॉन्ग टर्म लग रहा है, सीधी सी बात है। Preference share capital, minimum preference share capital कोई कंपनी इशू करता है तो तीन पांच साल के लिए इशू करता ही है। डिबेंचर्स सर सेम तीन पांच साल। Bank loan sir, bank loan तो आजकल बीस बीस साल का मिलता है, तो ये भी लॉन्ग टर्म हुआ। ट्रेड क्रेडिटर, क्या जो क्रेडिटर का मतलब क्या होता है, चलो वो समझते हैं। क्रेडिटर मतलब ऐसा इंसान जिसको अपने को पैसा देना है। तो हो सकता है कि से फॉर एग्जांपल ये पेन बनाने के लिए मैंने किसी के पास से प्लास्टिक खरीदा और उसको पैसा नहीं दिया, मैं बोला तीन महीने बाद पैसा दूंगा यार, अभी नहीं, रुक जा तीन महीना, तो वो मेरा क्या बन जाएगा, ट्रेड क्रेडिटर, बराबर है। कितने टाइम के लिए मैं क्रेडिटर को चुप रख सकता हूं? भाई दो महीने बाद देता हूं, तीन महीना, चार महीना, छह महीना मैक्सिमम, इससे ज्यादा मैं उसको चुप रख सकता हूं क्या? नहीं। तो क्या मेरा ये जो ट्रेड क्रेडिटर है वो लॉन्ग टर्म है या शॉर्ट टर्म है? तुम ही बताओ मुझे, बराबर कि नहीं? शॉर्ट टर्म ना, trade creditor short term use, short term solvency ratios में यूज करेंगे। समझ रहे हो तुम लोग? आइडेंटिफाई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, ये कैसा होता है? जैसे फॉर एग्जांपल डायरेक्ट वेजेस, तो डायरेक्ट वेजेस मेरे को पे करना बाकी है, अभी पे वेजेस अगर मेरे को आउटस्टैंडिंग वेजेस पे करना बाकी है तो क्या मैं मेरे एम्प्लॉय का वेजेस कितने टाइम तक नहीं पे करूंगा? दो महीना, तीन महीना, छह महीना? तो कहना इसे ये भी शॉर्ट टर्म है, सो ये मेरे शॉर्ट टर्म रेशियोज के लिए यूज होंगे। क्या? Trade creditors, outstanding expenses and all of that. समझ रहे हैं आप लोग मेरी बात को? फिर एसेट साइड पे आ जाओ, चलो फिक्स्ड एसेट, मैं कोई भी फिक्स्ड एसेट अगर लेता हूं, लैंड, बिल्डिंग, फर्नीचर, कंप्यूटर, ये सब आप मुझे बताओ, ये सब मेरे जो फिक्स्ड एसेट्स है बेटा, ये क्या मैं एक साल दो साल के लिए ले रहा हूं? नहीं सर, पांच साल, दस साल, बीस साल उसके लिए आप ले रहे हो। अभी clear everybody? Yes sir, we agree to your point, right. अब उसी में आ जाता है मेरा दूसरा करंट एसेट। मेरे पास कोई क्लोजिंग स्टॉक पड़ा है, मैं उसको क्या एक साल तक रखने वाला हूं या मैं चाहता हूं ऑन द स्पॉट बेच दूं उसको, अभी के अभी खड़े खड़े बेच दूं, तो जितना जल्दी वो बिकेगा उतना अच्छा है। तो स्टॉक इन ट्रेड मेरे पास अगर पड़ा है, मैं उसको बेचना चाहता हूं जल्दी से जल्दी, शॉर्ट टर्म। डेटर्स, जब पैसा देना है तो पता है जल्दी देना है, तो लेना तो और जल्दी होगा, short term. Cash and bank, अरे आज कैश एंड बैंक है, कोई भी खर्चे के लिए फटाफट वो तो यूज होते जाएगा, शॉर्ट टर्म। प्रीपेड दिया है, जब एक्चुअली वो अभी एक्सपेंसेस ड्यू हो जाएगा तो वो प्रीपेड उतना माइनस हो जाएगा, short term. Miscellaneous expenses not written off, पता नहीं कब तक चलेगा। तो आप मुझे बताओ इसमें से आपको शॉर्ट टर्म वाली चीजें कौन सी कौन सी लग रही है? Can I say trade creditors, outstanding expenses, current asset, stock in trade, cash and bank and last prepaid. Everybody yes और नो? बस इसी से बना है मेरा, इसी से बनता है मेरा शॉर्ट टर्म रेशियोज। ये आपको है ना कोई नहीं बताएगा कि इस तरह से बनते हैं शॉर्ट टर्म रेशियोज।
आपको कोई भी ये कनेक्ट करके नहीं देगा कि अच्छा शॉर्ट टर्म रेशियोज में ये वाली चीजें यूज हो रही है। हाँ, आपको बता देगा लिक्विडिटी रेशियो में दो रेशियोज होते हैं basically, current ratio and quick asset test ratio, ये सब ये आपको बता देगा, करंट रेशियो का फॉर्मूला भी बता देगा। बट इस लिक्विडिटी रेशियोज में जो शॉर्ट टर्म रेशियोज है उसमें कौन से कौन से एलिमेंट्स यूज होने वाले हैं ना गाइस, वो आप लोगों को एक बार पता चल गया ना, बस अब आप कभी लाइफ में भूलोगे नहीं ये वाले जितने भी रेशियोज है। समझ रहे हो तुम लोग करने का तरीका? तो सीधा मैं आया क्या कि लिक्विडिटी रेशियोज में दो टाइप है, करंट रेशियो और वो नहीं। पहले मैंने देखा ये लिक्विडिटी रेशियो क्या है, तो सर ने लिखवाया लिक्विडिटी रेशियो मतलब शॉर्ट टर्म वाले। तो शॉर्ट टर्म वाले तो मैं बोला चलो आइटम देखते हैं शॉर्ट टर्म के कौन से है, ठीक है। सो मैंने देखा यार बैलेंस शीट में शॉर्ट टर्म के तो कुछ यही चीजें दिख रही है, 1 2 3 4 5 6 अप्रोक्सीमेटली, बस यही बनाएँगे मेरे short term ratios, liquidity ratios. समझ में आ रहा है गाइस आपको एवरीबॉडी? राइट, लॉजिकली कनेक्ट कर पा रहे हो कैसे चीजें कनेक्ट होती है, समझ रहे हैं? सो अब यहाँ पे मैं आ जाता हूँ ए। ए क्या है मेरा? लिक्विडिटी रेशियो। लिक्विडिटी रेशियोज, इसको इसके लिए क्या लिख सकते हैं अपन लोग? This ratio is used to determine, determine short term solvency of the firm. So used, notes इतने अपन तगड़े बनाएँगे ना गाइस कि मतलब आपको मेरी सारी बातें याद आ जाएगी वो नोट्स को खाली देखकर। लेक्चर तो अटेंड कर रहे हो, अब वापस से आप शायद लेक्चर ना सुनो, बट नोट्स इतने तगड़े और स्ट्रांग होंगे कि सब चीजें कनेक्ट हो जाएँगी। तो use to determine short term solvency of a firm. Sir solvency मतलब भाई कैश पॉजिटिव होना चाहिए कंपनी, सिंपल, मतलब cash availability should be cash positive या should have availability of positive cash.
cash. इसको बोलते हैं सॉल्वेंसी। ठीक है, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। जी हाँ, लिक्विडिटी रेशियोज को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। One it is called as current ratio, या जिसको प्यार से वर्किंग कैपिटल रेशियो भी बोलते हैं, वर्किंग कैपिटल रेशियो भी बोलते हैं। एंड दूसरा it is called as quick ratio भी इसको बोलते हैं, या एसिड टेस्ट रेशियो भी बोलते हैं। अदर इज क्विक रेशियो और एसिड टेस्ट रेशियो। समझे क्या? Done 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 done, great. चलो अब इतना अपन लोग ने एक आइडिया ले लिया है, समझ लिया है, खुद दिमाग लगाया कि हाँ, कभी भी मेरा थॉट प्रोसेस क्या रहता है पता है क्या? अगर ये फॉर्मूला बना है, अगर ये रेशियो बना है, तो किसी ना किसी ने तो कुछ सोचा होगा और वो सोच के उसने ये रेशियो बनाया होगा। मेरा हमेशा एक एफर्ट रहता है कि let's get into the mind of that person, क्योंकि अगर आपको कोई चीज डिराइव करनी है ना तो आप तब भी डिराइव कर पाओगे जब अगर ऐसा सोचो कि आपके पास ये चीज है और आपको डिराइव करनी है तो आप कैसे करोगे। तो आप सोचना चालू करोगे, आप एनालाइज करना चालू करोगे यार इसमें शॉर्ट टर्म लिक्विड वाली छोटी वाली फटाफट अगर मेरे को कैश चाहिए तो वो कौन सी वाली चीज है, तो उसको मैंने पहले हाईलाइट किया और फिर बाद में उसके बेसिस पे चीजों को एनालाइज करना चालू किया। अब इसमें मेरा सबसे पहला जो अध्याय है, जो फर्स्ट पार्ट है, that is going to be current ratio. आओ लिखते हैं करंट रेशियो के बारे में। फर्स्ट इज करंट रेशियो। क्या होता है बेटा करंट रेशियो? इसको नेट वर्किंग कैपिटल रेशियो भी बोलते हैं। Current assets, that's right, upon current liability. Current assets upon current liabilities.
ठीक है सर, करंट एसेट क्या होता है, सर करंट लायबिलिटी क्या होता है। आओ वर्किंग नोट 1 बनाएँगे, वर्किंग नोट 2 बनाएँगे, एक एक चीज को फंडामेंटली समझने की कोशिश करेंगे। So now we are going to start with understanding of current ratio. ठीक है, बस इसमें एक चीज बता दे, चलो पहले करंट रेशियो में करंट एसेट्स क्या है, करंट लायबिलिटीज क्या है, उसको समझते हैं। Current asset minus current liability is called as working capital. इसके लिए इसको वर्किंग कैपिटल रेशियो भी बोलते हैं। वर्किंग कैपिटल क्या है वो भी लिखवा देता हूँ, एक एक जो भी चीज पॉसिबल है ना सब मैं तुम लोग को लिखवा दूँगा, बता दूँगा, सो दैट मतलब मुझे चाहिए फुल ऑन फुल, बस सिंपल। वर्किंग कैपिटल क्या है? Amount required for day to day business, simple. Amount required for day to day business and, and technical language में इसको बोलते हैं current asset minus current liability. भाई अभी करंट एसेट को अपन सी ए लिखेंगे, करंट लायबिलिटीज को अपन सी एल लिखेंगे। ओके, ठीक है, चलो अब वर्किंग नोट 1 क्या था? वर्किंग नोट 1 में कि सर करंट एसेट्स में क्या-क्या आता है, तो जितना जो पॉसिबल है सब मैं तुम लोगों को बता दूँगा। और मैं और एक चीज बता दूँ, अगर तुम लोग अपना कभी मॉड्यूल भी ओपन करके देखना चाहो तो देख सकते हो। Everything that I am teaching you, मतलब ये लोग जो बोल रहे हैं ना उससे तो ज्यादा ही मैं तुम लोगों को कवर करवा दूँगा, उसका टेंशन लेना ही मत। कभी भी कभी भी कुछ भी देखना हो देख लेना, ठीक है ना। चलो आ जाओ। अब बोलेंगे सर ये सब भी कुछ इधर लिखा है, बेसिक डिफेंस, ये नेटवर्किंग कैपिटल सब आएगा, उसको बोलते हैं मिसलेनियस लिक्विडिटी रेशियोज, सब आएगा। Don't worry, don't worry.
करंट एसेट्स। चलो अब फटाफट अपन लोग क्या लिख रहे हैं, यस बोलो करंट एसेट्स में क्या क्या आता है, पहले तुम लोग सोच समझ के बताओ। कैन आई से एसेट साइड की चीज है, करंट एसेट में सर आ सकता है debtors, stock in hand, inventories वाला, रॉ मटेरियल, डब्ल्यू आई पी, एफ जी सब, अ, अ, cash and cash equivalent. Sir debtors के अलावा कोई और रिसीवेबल हुआ, प्रीपेड हुआ, ये सारी चीजें are a part of current assets. You are right absolutely. चलो लेट्स राइट डाउन, लिखो। अच्छा मैं लिखूं, चलो लिखता हूं मैं। ए डेटर, सिंपल एकदम, जो अपना क्लियर वाला डेटर्स है वो तो इधर ही आएगा, इधर ही चाहिए। हाँ, फिर बाद में इन्वेंट्रीज, ठीक है, इन्वेंट्रीज में है raw material, W I P, finish goods, okay, then cash bank, okay, then any other receivable, and then advances या जिसको अपन बोलते हैं प्रीपेड एक्सपेंसेस। मोटा मोटा ये करंट एसेट्स का पार्ट बनता है, ठीक है गाइस। एंड ऑब्वियसली अपन लोग ने दो वर्किंग नोट लिखेंगे, लिखे थे, तो वर्किंग नोट टू भी आता है इधर। वर्किंग नोट टू में आता है मेरा करंट लायबिलिटी। जितनी भी एक्सपेक्टेड करंट लायबिलिटीज है बोल दो, सब इधर आ जाएगा। सबसे पहले क्रेडिटर्स, प्यार से ट्रेड क्रेडिटर्स, प्यार से उसको ट्रेड पेबल्स भी बोलते हैं। So we will write down creditors slash trade payables. Done. Next देखो इधर, इधर का ऑपोजिट है, कैश एंड बैंक लिखा है तो इधर लिख देने का बैंक ओवरड्राफ्ट, <laughs> बैंक ओवरड्राफ्ट जिसको अपन ओडी बोलते हैं, ठीक है। फिर बाद में इधर any other receivable outstanding expenses लिख देंगे अपन लोग इधर, उसका ऑपोजिट में, तो इधर आ जाएगा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। चलो नेक्स्ट, कई बार इधर शॉर्ट टर्म लोन्स भी अगर ले लिया आप लोग ने, that will also come here. Any other, अब मैं आपको बता दूं, very nice, bills payable. So trade payables में इधर मैं ऐड कर देता हूं बिल्स पेएबल, वेरी नाइस। इधर और दो आ सकते हैं, एक है प्रपोज्ड डिविडेंड एंड दूसरा है provision for tax, provision for tax, जी हाँ।
क्लियर एवरीवन? ठीक है। अब कई बार स्टूडेंट को यही कंफ्यूजन हो जाता है, सर करंट एसेट मतलब सर पैसा आने वाला है कि पैसा जाने वाला है? बोलो, होता है कई बार, इट्स ओके। मैं बता दूँ, एसेट मतलब आने वाला है भाई पैसा। स्टॉक इन ट्रेड अगर मेरे पास पड़ा है उसको बेचूँगा, सेल्स में पैसा आएगा। डेटर्स उसको बेच दिया है पैसा आएगा। और करंट लायबिलिटीज पैसा जाएगा। चाहिए तो तुम लोग इधर लिख लो यार, एक एक चीज मैं तुम लोग को लिखवा देता हूँ, छोड़ूँगा नहीं, टेंशन मत लो। इधर आ जाएगा पैसा जाएगा, एंड हियर इट इज पैसा आएगा, पैसा आएगा, समझेगा? हम्म, डन। ओके, कुछ पॉइंट्स जो तुम लोगों को मैं इधर बताना चाहता हूँ जो सम्स करते वक्त रेलेवेंट होंगे। सी वी ऑलवेज वांट, मुझे एक बात बताओ, क्या आपको ज्यादा चाहिए, करंट एसेट ज्यादा चाहिए या करंट लायबिलिटी ज्यादा होना चाहिए? सर सीधी सी बात है सर, इतने भी कोई छोटे बच्चे नहीं है कि हमको ना बताओ ये चीज। We always want the current asset should be more than the current liabilities. In fact, current asset should be twice of current liabilities, and वहाँ पे बनता है मेरा आइडियल रेशियो। तो आइडियल रेशियो क्या होता है कि भाई एक रिकमेंडेशन इंडस्ट्री का कि भाई अगर मैं स्क्रीनर पे किसी कंपनी को एनालाइज कर रहा हूँ, से फॉर एग्जांपल स्क्रीनर पे मैं, अ, कोई भी आप लोग एग्जांपल दो, कोई भी कंपनी का एग्जांपल दो, दो ना, से पिडिलाइट लिमिटेड, पिडिलाइट पता है फेविकॉल, मजबूती का जोड़, टूटेगा नहीं कभी। तो पिडिलाइट लिमिटेड अगर कोई कंपनी है, वो पिडिलाइट लिमिटेड का मैं देखता हूँ कि यार करंट एसेट है 200 और करंट लायबिलिटी है 100, तो टू इज टू वन का रेशियो हो गया, मतलब current assets are twice then that of current liabilities. ये मेरे लिए एक आइडियल रेशियो मैं बोलता हूँ यार ये कंपनी बहुत अच्छी है, इसका शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी रेशियोज बहुत अच्छा है, इसका लिक्विडिटी रेशियोज बहुत अच्छा है। फिर मैं बाकी तीन रेशियोज भी एनालाइज करूँगा और फिर मेरा एक रिपोर्ट सबमिट करूँगा that how the company Pidilite is going to perform. समझ में आ रहा है कैसे यूज होता है ratios everybody, right right. So यहाँ पे एक नोट अपन लोग लिख लेते हैं दैट वी ऑलवेज वांट कि आइडियल रेशियो अगर कोई मुझे पूछे, so ideal ratio should be two is to one for current ratio. And अपन लिख सकते हैं we always want the current asset to be More than current liabilities. समझे everybody? Any doubts, any questions? हम्म, बोलो, एनी डाउट्स, एनी क्वेश्चंस? ठीक है, करंट रेशियो एकदम दिमाग में क्लियर हो गया है, डन। कल वापस से जब अपन कभी मिलेंगे ना तो रिवाइज करवाऊंगा, इतनी बार रिवाइज करवा लूंगा ना सारे फॉर्मूलाज, हाँ कभी नहीं भूल पाओगे, क्योंकि मुझे पता है कि खाली अभी नहीं, ये तो प्रोफेशनल बन के भी ये सारी चीजें, ये सारे रेशियोज यूज करना है, है क्या नहीं? हम्म, डन। नेक्स्ट इसका जो इंपॉर्टेंट रेशियो है उसको बोलते हैं क्विक रेशियो। मेरे लिए लिक्विडिटी रेशियो में दो ही मेन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में भी वो दो ही पूछता है, क्विक रेशियो और करंट रेशियो। बाकी भी है, उसको मैंने नाम दिया है मिसलेनियस लिक्विडिटी रेशियो। जो मिसलेनियस वर्ड देखे आपको पता है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, करने के लिए अपन लोग फटाफट कर लेंगे, तो इतना लोड नहीं रहेगा। रिवीजन के टाइम पे ये सब चीजें बहुत काम आती है। अब आते हैं अपन लोग सेकेंड वाले अपने लिक्विडिटी रेशियो के ऊपर गाइस। तो मेरा सेकेंड लिक्विडिटी रेशियो को बोलते हैं क्विक रेशियो। नाम में ही लिखा है भाई, जल्दी से जल्दी पैसा कौन लाके देगा मेरे को, जिसको अपन बोलते हैं प्यार से acid test ratio, acid test ratio, ठीक है। अब सुनो एक बात बताऊं मेरे को, इधर क्विक रेशियो का मतलब क्या होता है पता है? Quick asset upon current liability. तो करंट लायबिलिटी तो क्या है वो अपन लोग ने कर ही लिया। What is quick asset? Quick asset का मतलब होता है एनी एसेट या any current asset which can be converted into cash immediately. बोलो क्या लगता है आपको, कौन सा एसेट है जो कैश में इमीडिएटली कन्वर्ट हो जाएगा? यस, कौन सा करंट एसेट आपको लगता है कि भाई, अ, लिक्विडेट नहीं हो सकते? बैंक लिखा, गलती से लिखा होगा। ये देखो इधर सुनो, क्या है इसका formula? Quick asset upon current liability. तो करंट लायबिलिटी इसको टच नहीं करना है, वो तो अपन लोग कर चुके हैं। अब मेरे को बताओ कि कौन सा इजीली लिक्विडेट नहीं हो सकता है? डेटर्स, अरे कल का कल मैं उसके शॉप पे, उसके दुकान पे, जहां पे भी है उसके जाके खड़े हो जाऊंगा, मैं बोलूंगा चल भाई मेरे को मेरा पैसा दे, अब भी का अब भी चाहिए। कैश एंड बैंक, वो तो मेरा ही पैसा है, मेरे पास ही पड़ा है। स्टॉक इन ट्रेड, हाँ यहां पे थोड़ा गड़बड़ है दया। स्टॉक इन ट्रेड कब बिकेगा, कब सेल्स में कन्वर्ट होगा, सेल्स में कन्वर्ट होके भी मेरे पास इमीडिएटली पैसा आएगा कि नहीं, नोबडी नोस। तो क्विक रेशियो में जो क्विक एसेट है that is current asset, but उसमें माइनस कर देंगे अपन इन्वेंट्रीज। तो सर प्रीपेड एक्सपेंसेस भी तो कब ड्यू होगा तब वो प्रीपेड एक्सपेंसेस कवर होगा ना। तो मेरा आंसर है कि प्रीपेड एक्सपेंसेस भी करंट रेशियो, क्विक रेशियो में माइनस होना चाहिए, मतलब current asset minus inventories minus prepaid expenses को भी मैं तो माइनस करूंगा।
लॉजिकली मैं उसके पास, वो मेरा प्रीपेड तो कब ड्यू होता है तब मेरा लेवल पे आएगा ना, सिर्फ जो छह महीने बाद होने वाला है तो मेरे को तो ये तो इमीडिएट पता करना है कि कंपनी का फाइनेंशियल पोजीशन क्या है। सो क्विक रेशियो क्यों यूज होता है, एसिड टेस्ट रेशियो क्यों यूज होता है, to find out companies immediate liquidity in terms of cash available to pay off current liability. Liabilities. Ideally क्या रेशियो चाहिए इधर? वन इज टू वन का रेशियो अपन लोग रखेंगे। Got it? One is to one का रेशियो रखेंगे। लिख लो भाई, तेरे पास इतना तो यार करंट एसेट हो कि तू करंट लायबिलिटी को पे कर पाए, है कि नहीं? क्या बोलते हो? तो उसको बोलते हैं कि भाई शॉर्ट टर्म में कितना तुम लेवल पे हो। अब सर फॉर्मूला लिखवा लो इसका, क्या है ये, तो आइडियली क्या होना चाहिए तो समझ में आ गया। तो सर फॉर्मूला बहुत इजी है, इसको बोलते हैं क्विक रेशियो, या इसको प्यार से आप एसिड टेस्ट रेशियो भी बोल सकते हैं। एंड इसका फॉर्मूला हो जाएगा quick asset upon current liability, quick asset upon current liability. समझ में आ गया? अच्छा सर क्विक एसेट क्या होता है? सर सर क्विक एसेट क्या होता है? तो देखो अपन लोग ने मालूम है ये किया हुआ है क्या सर, करंट एसेट किया हुआ है, हाँ सर, उसमें से इन्वेंट्री जो स्टॉक इन ट्रेड था और प्रीपेड माइनस कर दो, बाकी सब मैं इमीडिएटली कैश में कन्वर्ट कर दूँगा, मेरा क्विक एसेट हो गया वो। क्विक एसेट मतलब कितना जल्दी मैं उसको कैश में कन्वर्ट कर सकता हूँ। जी हाँ, समझो एवरीबॉडी। सो क्विक एसेट मेरा क्या हो जाएगा, current asset minus inventories minus prepaid expenses. जी हाँ, क्लियर, ये मेरे को लॉजिकल लगता है। आइडियल रेशियो उसका वन इज टू वन रहता है। Got it guys?
चलो, अब ऑब्वियसली जब इसको प्रैक्टिकली सम सॉल्व करेंगे तो मजा आएगा सर, क्या बोलते हो, है कि नहीं? मैं भी वेट कर रहा हूं तुम लोगों को सम करवाने का। अब पहले ये लिख लो, कंफर्म कर लो लिख के हुआ क्या। चलो डन, ओके चलो भाई, सो <clears throat> आई होप इधर तक सब एकदम क्लियर है, ठीक है। आज का सेशन मैं यहां पे ही एंड करना चाहूंगा because I don't want overload. धीरे धीरे बिल्डअप करते जाएंगे, डोंट वरी। एक टाइम आएगा जब दो घंटे का भी सेशन होगा, फिर ढाई घंटे का, फिर तीन घंटे का, तो थोड़ा एक लगेगा कि हाँ भाई चलो सही होते जा रहा है, बिकॉज अदरवाइज सीधा एक साथ ही मैं लेने जाऊंगा ना तो ये सारे फॉर्मूलाज अंदर अंदर ही घिचपिच हो जाएंगे। लिक्विडिटी में भी जो मेन वाले हैं ना दो, जो एग्जाम में आने वाले वो मैंने करवा दिए। अब इसके अलावा और तीन मिसलेनियस लिक्विडिटी रेशियोज भी है, बट वो अभी मैं डाल दूंगा ना तो जो मेरा जो मेन दो लिक्विडिटी रेशियोज हो गए ना उसका ना कहीं ना कहीं चार्म चले जाएगा यार, वो मेरे को नहीं चाहिए। And therefore, therefore my suggestion today will be that we will write off here. So I hope इधर तक सब लोगों को सब समझ में आ गया होगा। लेट अस क्विकली रिवाइज यार, एक काम करना ही चाहिए अपने को, जाते वक्त और स्टार्ट होने के पहले जितना पॉसिबल हो तब अपन रिवाइज कर लेंगे जो भी अपन लोग ने पढ़ा है। क्या बोलते हो पब्लिक, सही है ना? सो, इस, इस सिस्टम को अपन लोग एक बार, uh, कंटिन्यू करेंगे, so that will really be helpful to all of us. So here it is, so here it is. सबसे पहला है मेरा लिक्विडिटी, या जिसको अपन लोग बोलते हैं short term solvency ratios, but क्यों ना स्टार्टिंग से ही स्टार्ट किया जाए, ठीक है। जो भी अपन लोग ने पढ़ा है उसको दो मिनट रिवाइज कर लेंगे एंड नेक्स्ट सेशन स्टार्ट करने के पहले भी रिवाइज कर लेंगे, तो दिमाग में है ना ऐसा बैठ जाएगा कि कभी टेंशन की जरूरत नहीं। So ratio analysis, weightage six to ten marks देखा अपन लोग ने। What is ratio? Relationship between two numbers, two figures in arithmetic terms. Ratio basically क्या है? Ratio is an analysis and comparison. किसका एनालिसिस एंड कंपैरिजन कर रहे हैं अपन लोग? फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का, जिससे अपने को इंटरनल एंड एक्सटर्नल नंबर्स का एक्सटर्नल एनालिसिस अपने को पता चले, एक्सटर्नल कंपैरिजन पता चले, ये सब डेटा अपने को पता चले। और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आती है तीन चीजें, PNL, balance sheet, cash flow statement. अपन लोग ने बनाया पीएनएल अकाउंट, फिर अपन लोग ने बनाया एक सिंपल सा बैलेंस शीट, और फिर अपन लोग ने लिस्ट डाउन कर दिए कैश फ्लो स्टेटमेंट्स में क्या आइटम्स होते हैं। अब इसको यूज करना है रेशियोज के लिए। यार रेशियो, रेशियो जो है उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है यार, वो बताओ ना मेरे को। तो मेन ऑब्जेक्टिव है कंपैरिजन एनालिसिस, किसका? इंटरनल एक्सटर्नल डेटा का। Check financial wellbeing, liquidity, simplify accounting information, so on and so forth. और उसी में चार तरह के मेरे रेशियोज होते हैं। एक शॉर्ट टर्म, प्यार से उसको लिक्विडिटी बोलते हैं, एक लॉन्ग टर्म, प्यार से उसको लेवरेज रेशियोज बोलते हैं। क्यों, कल पता चलेगा।
थर्ड, टर्नओवर सेल्स से रिलेटेड, और सेल्स कर दिया, बैलेंस शीट को मैनेज कर दिया। ये, ये तुम लोगों को ये चीज बता दूं भाई, ऊपर के जो ये जो, जो, जो है ना, यूजुअली मैं कल बता था, फिर भी अभी समझ लो, ये जो है ना इनका फोकस मेनली बैलेंस शीट्स के ऊपर है, और, और ये जो है ना इनका focus mainly profit and loss account के ऊपर है, समझ रहे हो। प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट अगर हो गया देन इन दैट केस और क्या चाहिए आपको। सो, यहाँ पे है मेरे टर्नओवर या एक्टिविटी रेशियोज जो सेल्स से रिलेटेड है, प्रॉफिटेबिलिटी रेशियोज, बिकॉज सेल्स करके मुझे इवेंचुअली कमाना है प्रॉफिट। तो कंपनी कई बार सेल्स तो अच्छा कर लेती है और प्रॉफिट नहीं कमा पाती, क्या फायदा ऐसा फिर, है कि नहीं। तो अपन सबको टोटलिटी में एनालाइज करेंगे एंड इसी में अपन लोग ने फर्स्ट चालू किया liquidity ratio, used to determine short term solvency of a firm, should be cash positive. और शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी मतलब current asset and current liability वाली चीजें अपन लोग यहाँ पे लेंगे। सो वो अपन लोग ने प्रॉपरली सिस्टमैटिकली यहाँ पे लिख लिया। Ideal ratio two is to one. Current asset में क्या आएगा, डेटर्स, इन्वेंट्रीज, इन्वेंट्री में रॉ मटेरियल, डब्ल्यूआईपी, एफजी जिसका स्टॉक है सब, cash bank, prepaid expenses, advances, any other receivable, सब यहाँ पे मेरा आ गया। करंट लायबिलिटीज में creditors, trade payables, bills payable, bank overdraft, outstanding expenses, short term loan, dividend, uh, propose dividend, provision for tax, ये सारी चीजें यहाँ पे आ जाएंगी, राइट। क्विक रेशियो में एक चीज माइनस, दो चीज माइनस हो गई करंट एसेट से, वो है इन्वेंट्री और प्रीपेड। दोनों का आइडियल रेशियो एक का two is to one and इसका वन इज टू वन होना ही चाहिए। अगर नहीं है ना, मैं तो एक ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट ही ना करूं अनटिल एंड अनलेस बाकी सब चीजें बहुत अच्छी हो। तो ऑल इन ऑल ये सब मिला के बनता है मेरा आज का सेशन। आई होप आप लोगों को सब समझ में आ गया होगा, ठीक है। इन केस कभी कोई डाउट आए या कुछ भी आए, देखो मैं एक बात बोलता हूं तुम लोगों को, कभी कोई छोटा मोटा भी डाउट आए ना गाइस, प्लीज मेरे को ये नंबर पे व्हाट्सएप करके कनेक्टेड रहना। कई बार होता क्या है, चलो मैं तो मेरे फ्लो में पढ़ा रहा हूं, अज्यूम भी कर रहा हूं, समझ रहे हो तुम लोग, रिस्पॉन्ड भी कर रहे हो, लाइव वाले समझ गए तो मैं गूगल ड्राइव वाले भी मेजरली समझ ही जाते हैं, सिंक में रहते ही हैं। बट कभी कुछ ऊपर नीचे हुआ या आपको कुछ लगा मेरे साथ डिस्कस करना है, फील फ्री, बिंदास, छोटी से छोटी बात हो, बड़ी से बड़ी बात हो, you can any time get in touch and we will try to sort out the problem for sure. जरूरी नहीं है कि एफएम से रिलेटेड ही हो, एफएम से रिलेटेड हो या कॉस्टिंग से रिलेटेड हो तो, तो कर ही लो, उसके अलावा भी कुछ और हो जो आपको लगता है डिस्कस करना है as a big brother, you can do that. Time for me to say hasta la vista guys, take care, keep smiling, notes आपको मिल जाएंगे एंड, uh, यस, मिलते हैं अगले सेशन में जहां पे अब और रेशियोज को एनालाइज करेंगे और सम्स एंड एग्जांपल्स के साथ और चीजों को आगे बढ़ाएंगे। Thank you, bye.